हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बता रहा हूँ Prajana-HS Capsule, जो आपको दिख रहा है Prajana-HS Capsule. ये कैप्सूल जो नेचुरल के आते हैं, आयुर्वेदिक कैप्सूल आते हैं, इनकी कितनी डोज आप अपने बड़े पशुओं में देनी चाहिए, कितनी डोज आप छोटे पशुओं में देनी चाहिए, यदि पशुओं में कैसे काम करता है। ज़्यादातर आपने देखा कि पशु को हीट में लाने के लिए ये साथ में और अदर भी क्या काम करते हैं, आज की वीडियो के अंदर आपको शॉर्ट में बताया जाएगा। चैनल पर नए जुड़े हैं सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर भी सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से शॉर्ट में सही जानकारी दी जाती है। देखो, ये जो Prajana-HS Capsule आते हैं, जो आयुर्वेदिक कैप्सूल आते हैं, जो आपको दिख रहे हैं, ये आयुर्वेदिक, ये नेचुरल के आते हैं, बहुत अच्छे हैं कैप्सूल, पुरानी हैं जो बहुत दिनों से चलते आ रहे हैं। पशुओं को जैसे यदि आपकी गाय भैंस हीट में नहीं आ पा रही है तो गाय भैंस को हीट में लाने के लिए, अदर जो फीमेल कैटेगरी के पशु हैं उनको हीट में लाने के लिए, गाय भैंस हैं, भेड़ बकरी है, अदर एनिमल्स हैं, उनसे ये कैप्सूल दे करके आप अपने पशु को आसानी से हीट में ला सकते हैं। कहने का मतलब है कि ये Prajana-HS Capsule आते हैं, वह यदि आपका पशु हीट में नहीं आ रहा है, गर्मी में नहीं आ रहा है, तो वह उन पशुओं को हीट में लाने का ये काम करते हैं। ये कैप्सूल सिर्फ और सिर्फ फीमेल कैटेगरी, फीमेल कैटेगरी में जैसे गाय, भैंस, भेड़, बकरी अदर एनिमल्स हैं, उनके अंदर ही प्रयोग किए जाते हैं। अब इनकी डोज क्या होती है यदि पशु हीट में नहीं आ पा रहा है तो पशु को हीट में लाने के लिए यदि आप अदर दवा दे रहे हैं, जिस तरह से मिनरल मिक्सर दे रहे हैं या कई इस तरह की किट दे रहे हैं, तो उनके साथ भी आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर इन कैप्सूल का प्रयोग आप अपने पशु में प्रयोग करवा सकते हैं यदि आपको सबसे अच्छा रिजल्ट लेना है तो। अब इनकी डोज, डोज जो गाय भैंस हैं उनमें आप जो ये तीन कैप्सूल हैं, ये शाम के समय, रात के समय आपको ये तीन कैप्सूल पर डे लगातार तीन दिन देने, यानी तीन कैप्सूल एक साथ दे दिया, दूसरे दिन तीन दे दिए, तीसरे दिन आपको तीन कैप्सूल दे दिए, इस तरह से आप लगातार तीन दिन कैप्सूल देने। इसी तरह से भेड़ बकरियां हैं तो उनमें आप दो कैप्सूल, यानी भेड़ बकरियों में दो कैप्सूल पर डे लगातार चार से पाँच दिन कंटिन्यूटी देना है यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। ये कैप्सूल देने के बाद में पशु आसानी से हीट में आ जाता है। यदि दस दिन के भीतर ये कैप्सूल दे दिया और दस दिन के अंदर अंदर यदि पशु हीट में नहीं आ पाया तो दस दिन के बाद में ये एक पत्ता ला करके आप अपने पशु को और खिला दें। इतना महंगा आता नहीं है, पचास रुपये के नौ कैप्सूल आते हैं, ज़्यादा खर्चा आता नहीं है। तो दसवें दिन बाद में आपको फिर तीन कैप्सूल एक दिन, दूसरे दिन और तीसरे दिन, इस तरह से आप अपने पशु को ये लगातार तीन दिन और दे दें। उसके बाद में पशु हीट में आ जाता है तो आप एआई भी करवा सकते हैं, नेचुरल भी करवा सकते हैं। यदि आपके पशु को जो भी अच्छा लगे उस तरह से आप एआई नेचुरल करवाएं, आप अपने पशु को आसानी से गर्भ ठहराएं। तो ये इस तरह से Prajana-HS Capsule काम करते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशु पर वीडियो उनके साथ सकते हैं। इसी तरह की नॉलेज वीडियो आपको चैनल पर ऐसे मिलती रहेंगी। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।